Hello friends, welcome to mechanical tech Hindi. Friends, आज मैं आपको Bike और Scooter के एक नॉन पीरियोडिक मेंटेनेंस पार्ट्स के बारे में बताने वाला हूं जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मैं बात कर रहा हूं Carburetor के Pilot Jet की। कई बार क्या होता है कि जो pilot jet है वो क्लॉग्ड हो जाता है, गंदगी की वजह से वो जाम हो जाता है, जिसके वजह से Bike और Scooter में पांच अलग अलग प्रॉब्लम्स क्रिएट होने लगते हैं। तो आखिर ये pilot jet क्या काम करता है, क्यों इंपॉर्टेंट है, क्यों इसे साफ रखना चाहिए और वो कौन से पांच प्रॉब्लम्स जो क्रिएट होने लगता है, इसी के बारे में आपको आगे इस वीडियो में बताऊंगा। वीडियो को पूरा देखें और अगर आप चैनल पर नए हुए अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर से दबा दे। अब फ्रेंड देखो, इससे पहले कि बहुत सारे वीडियोस में मैंने आपको बहुत डिटेल में Carburetor के फंक्शन के बारे में बताया है, लेकिन बहुत आसान लफ्जों में शॉर्ट में कहना हो तो Carburetor का काम ये होता है कि Carburetor के अंदर में जो हवा और पेट्रोल है वो मिक्स होता है। फिर Carburetor से होते हुए ये जो हवा और पेट्रोल का मिश्रण है वो Engine के सिलेंडर के अंदर में जाता है, जहां पे वो कंप्रेस होने के बाद जलता है, जिससे कि Engine पावर प्रोड्यूस करता है। लेकिन इंपॉर्टेंट बात यह है कि Carburetor के अंदर में जो हवा और पेट्रोल मिक्स हो रहा है, बेसिकली इनमें तीन जेट्स का बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है। एक होता है मेन जेट, दूसरा होता है नीडल जेट और तीसरा होता है pilot jet, जिसके बारे में आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं। तो फ्रेंड देखो, जब आप अपने Bike या Scooter के Engine को स्टार्ट करते हो, आप एक भी थोड़ा भी एक्सेलेरेटर नहीं ले रहे हो, जस्ट Engine को स्टार्ट करके छोड़ दिए हो, उस टाइम पे Carburetor के अंदर में जो हवा और पेट्रोल मिक्स हो रहा है वो इस pilot jet से होते हुए ही जाता है और वही उसके हेल्प से ही हवा और पेट्रोल का मिश्रण हो पाता है। साथ ही जब आप अपने Bike या Scooter में जीरो से लेकर 20% तक, यानी कि जीरो से लेकर 20% तक जब आप एक्सेलेरेटर लेते हो, थ्रॉटल लेते हो, उस टाइम भी, उस दौरान भी हवा और पेट्रोल का जो मिश्रण है वो pilot jet के वजह से ही हो पाता है। लेकिन जैसे ही आप आगे लेते हो, इक्कीस से लेकर 80% तक एक्सेलेरेटर लेते हो, उस टाइम पे जो हवा और पेट्रोल का मिश्रण हो रहा है, जो पेट्रोल का सप्लाई हो रहा है, वो नीडल जेट से होकर होता है। और जब आप इक्यासी परसेंट से ज़्यादा और फुल थ्रॉटल, पूरा थ्रॉटल ले लेते हो, उस टाइम पे पेट्रोल का सप्लाई होता है मेन जेट से होते हुए, ठीक है। तो हम बात करने वाले हैं pilot jet के बारे में। अब देखो, कई बार जब pilot jet जो गंदा हो जाता है, जो क्लॉग्ड हो जाता है, तो जैसे ही वो बहुत ज़्यादा गंदा हो जाएगा तो पेट्रोल का सप्लाई वहां पे आइडल के पोजीशन पे, और दूसरा जब आप जीरो से बीस परसेंट तक एक्सेलेरेटर ले रहे हो वहां पे प्रॉब्लम क्रिएट होने लगता है। जिसमें से पहला प्रॉब्लम है choke इशू। देखो, अगर ऐसा हो रहा है कि आपके Bike या Scooter का जब भी आप Engine को स्टार्ट कर रहे हो तो आपको choke को पुल करना हो रहा है, बिना choke लिए Engine स्टार्ट ही नहीं हो रहा है, या दूसरी तरफ ऐसा हो रहा है कि मैक्सिमम टाइम आपको choke लेना ही पड़ जा रहा है, एक दो बार भले किक से या सेल्फ से स्टार्ट हो जाए, लेकिन मैक्सिमम टाइम आपको choke लेना पड़ रहा है तभी Engine स्टार्ट हो रहा है। आप समझ जाओ कि यहाँ पे बहुत हद तक चांसेस है कि जो pilot jet है वो क्लॉग्ड है, वो गंदा है, वो जाम है, जिसके वजह से ये वाला प्रॉब्लम देखने को मिलता है। तो आपको इसे साफ करवाना पड़ेगा। जो नंबर टू इशू है वो idling इशू। देखो, जब आप Engine को स्टार्ट करते हो तो आप ये देखते हो कि या तो Engine स्टार्ट होने के बाद तुरंत बंद हो जा रहा है। नंबर टू, Engine स्टार्ट तो हो गया लेकिन Engine का जो स्टार्टिंग है, जो idling है, वो बहुत ही ज़्यादा रफ है, बहुत नॉइजी है, Engine से आपको बहुत ज़्यादा अलग अलग तरह का आवाज़ सुनाई दे रहा है, ठीक है। तो आप समझ लो कि अगर idling स्मूथ नहीं है तो भी ये बहुत हद तक जो pilot jet है उसके क्लॉग्ड होने के, जाम होने के वजह से होता है। नंबर थ्री है speed इशू। देखो आप क्या करते हो, स्टार्टिंग की मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है, जब आपकी Bike खड़ी हो उस टाइम पे अगर आप Bike या Scooter खड़ी हो उस टाइम पे आप जैसे ही एक्सेलेरेटर को लेते हो तो एक्सेलेरेटर लेने के बाद भी आपको बीस परसेंट से भी ज़्यादा जाना पड़ रहा, तब जाके खड़ी Bike या Scooter चलना शुरू हो रही है। यानी कि जीरो से दस परसेंट, जीरो से पंद्रह परसेंट में आपको बिल्कुल speed ही नहीं मिल रहा, गाड़ी आगे मूव ही नहीं कर रही है। तो ये भी बहुत हद तक जो clogged jet, pilot jet है उसके वजह से हो जाता है। आप इस बात का ख्याल रखें। चौथा प्रॉब्लम आपको देखने को मिलेगा परफॉर्मेंस का। High speed की मैं बात कर रहा हूँ, जब आप चला रहे हो High speed में हो तो आप देखोगे कि High speed में जो एक्सेलरेशन का रिस्पॉन्स है वो सही नहीं है। आपको ऐसा झटका सा एक महसूस हो रहा, लग रहा है कि आपको गाड़ी जिस पावर के साथ आगे बढ़नी चाहिए वो नहीं बढ़ रही है। हालांकि ये कई अलग अलग कारणों से होता है, स्पार्क प्लग की वजह से भी हो सकता है, थ्रॉटल केबल की वजह से भी हो सकता है, लेकिन कई बार High speed में जो परफॉर्मेंस का इशू इंजन का वो pilot jet के जाम होने की वजह से भी होता है। और जो पांचवा इशू है वो है इंजन बॉग डाउन। मैं बात कर रहा हूं कि जब आप अप हिल, ठीक है, कोई भी आगे स्लोप, ऊपर की तरफ स्लोप है, आप वहां पे चला रहे हो, कोई ब्रिज वगैरह वहां पे चला रहे हो, अप हिल में चला रहे हो, या आप High speed में स्ट्रेच कर रहे हो, यानी कि मैं आपको बताना चाहूंगा कि आप अपने Bike या Scooter को क्या कर रहे हो, कोई अस्सी नब्बे का speed है और आप उसी speed को कंटिन्यू पकड़ के लगातार भगाने की कोशिश कर रहे हो और उस बीच में आपको फील हो रहा है कि भाई इंजन बॉक्स डाउन हो रहा है, इंजन का क्या है कि पावर का लॉस हो रहा है, इंजन में झटका आपको फील हो रहा है, या सही से आपकी गाड़ी ऊपर नहीं चढ़ पा रही है जहां पे अप हिल वगैरह है, तो ये भी बहुत हद तक जो pilot jet है उसके क्लॉग्ड होने के वजह से होता है। देखो बहुत सारे पीरियोडिक मेंटेनेंस वाले पार्ट होते हैं, इंजन ऑयल हो गया, एयर फिल्टर हो गया, स्पार्क प्लग हो गया, इस तरह के बहुत सारे चेन वगैरह हो गया, इनमें तो हमारा ध्यान जाता है। लेकिन कई बार चूंकि ये इंटरनल पार्ट होता है, ये float chamber में होता है carburetor का, तो इसके ऊपर में ध्यान नहीं जाता है। तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि इनमें पांच में से कोई प्रॉब्लम अगर आपकी गाड़ी में देखने को मिल रहा है तो आप जरूर से अपनी गाड़ी का जो carburetor है उसके अंदर में जो pilot jet है उसे क्लीन करा ले, उसे साफ करा ले। इससे आप देखोगे कि इनमें से कोई प्रॉब्लम अगर हो रहा है तो वो दूर हो जाएगा। तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट होता है, हालांकि पीरियोडिक मेंटेनेंस वाला पार्ट नहीं है लेकिन इंपॉर्टेंट बहुत है। तो इस पार्ट को अगर आप साफ रखोगे तो आपको बहुत हद तक Mileage का भी इंप्रूवमेंट देखने को मिल जाएगा, खास करके कम speed में जब आप ट्रैफिक में फंसे हो, इंजन स्टार्ट हो, जो idling का पोजीशन हो, इस दौरान जो Mileage का इशू है वो भी बहुत हद तक इंप्रूव हो जाएगा। तो उम्मीद है इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर से कर दे। वीडियो के बारे में और चैनल के बारे में अपनी राय आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। इसके अलावा अगर आप चैनल पर नए हो या अभी तक अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन को भी दबा ले ताकि आने वाले इंपॉर्टेंट वीडियोस के अपडेट आपको नोटिफिकेशन के थ्रू मिलते रहे। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching this video. Good bye.